तो आप से भी वॉलिवूट इंडेस्ट्री के किंग खान कहे जाने वाले मशूर अभीने ताशारू खान के बेटे आरेन खान को तो काफी अच्छे से जानते ही होंगे जो हाली में क्रूज पर चल रही ड्रग पार्टी में NCB द्वारा अरेस्ट किये गए ही जिस वज़े से सोशल मेडिया पर खबरे आ रही है कि इन्होंने तो अपने करियर की शुरुआत भी नहीं की है और ना ही पहचान बना पाई है इसी लिए तो करियर शुरू होने से पहले फ्लॉप होने की वज़े से सोसाइट करने की नौबत भी आ गई है जी हाँ इन्होंने सोसाइट करने की भी कोशिश की है तो इसलिए आज की हमारे इस वीडियो में हम आपको आरन खान के इसी मामले के बारे में बताने वाले हैं तो बने रहे हैं आप हमारे साथ इस वीडियो के अंतक ताथी अपने फेवरेट एक्टर शारु खान के लिए आप हमारे इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले वॉलिवूर इंडरस्ट्री के मशूर अभीनेता शारु खान के नवाबजादे आरेन खान को नार्गोर्टिक्स कंट्रोल बैरो ने पकड़ लिया जी हाँ बॉंबई से गोवा जाने वाले क्रूश शिप में NCB ने छापा मार कर उनको अरेस्ट कर लिया है जिनके उपर ड्रग्स का सेवन करने के साथ साथ उसे बेचने वे खरीदने का आरो भी लगाया गया है और उनको नार्गोर्टिक्स कंट्रोल द्वारा ही रविवार को ही हॉलिडे कोर्ट में भी पेश किया गया था जहां आरेन खान के साथ अरबाच मर्चंटे और मुनमुन धमीजा को एक दिन के लिए कस्टरडी में भेश दिया गया है जिसकी खबर सुनते ही वॉलिवोड म हरकम मच गया है वॉलिवोड के कई सितारे शारू खान के घर पहुंचे और उन्हीं सपोर्ट भी कर रहे हैं अब जब ये मामला सामने आया है तो इससे साफ पता चलता है कि आरेन खान का करियर शुरू होने से पहले ही फ्लॉप हो गया है क्योंकि अब इसे कोई भी डारेक आटyl supreme मक्रीखान अपनी गलतियों पोड़ करने की भी कोशिश कर चुके उन्हें अपनी इस गलती का बेहदी जयादा अफसोस है जिसके चलते उन्होंने से सब्ग करने की कोशिश की है ऩ该 इस बात पर कोई कंफर्मेशन नहीं पर फिर भी उन्की सो साइट करने की नौब जादे आरन खान के बारे में जानकर कैसा लगा आप हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही वॉलिवूर इंडरस्ट्री से जुड़ी ऐसी मसालेदार ख़वरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले